Welcome to the YouTube channel Graphically आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Eclipse के बारे में तो Eclipse आपके दू तरह के हैं एक है आपका Solar Eclipse और एक है Lunar Eclipse Solar Eclipse को हिंदी में बोलते हैं सूरी ग्राण और Lunar Eclipse को हिंदी में बोलते हैं चंद ग्राण तो Eclipse होते क्या हैं? जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो अर्थ है ये Sun के राउंड और्बिट करती है और जो अर्थ का Moon है ये अर्थ के राउंड जो है और्बिट करता है तो अगर ऐसे कोई Situation आती है जहां पर आपकी ये तीनों सेलेस्टियल बाडी है अर्थ है, Moon है और Sun है ये एक लाइन में आ जाते हैं तो इस Situation को बोलते हैं Eclipse ऐसे Situation में देखिए क्या होता है? जो एक सेलेस्टियल बाडी की जो शैडो होती है ये किसी दूसरी सेलेस्टियल बाडी पर पढ़ रही होती है इसको भी हम लोग समझेंगे Solar Eclipse और Lunar Eclipse में जब पढ़ेंगे तो तो Basically अगर हम लोग Eclipse के Definition देखें तो Definition में ये होगा कि जब जो तीनों सेलेस्टियल बाडी हैं ये एक लाइन में हो जाएं और किसी एक सेलेस्टियल बाडी की जो शैडो है वो किसी दूसरी सेलेस्टियल बाडी पर पढ़े तो ऐसी situation को बोलते हैं ऐसे phenomenon को बोलते हैं Eclipse ये आपका दो तरह एका था Solar Eclipse और Lunar Eclipse तो पहले देख लेते हैं Solar Eclipse के बारे में और इसके टाइपस को देखेंगे तो देखें सोलर Eclipse क्या होता है जब आपका जो मून है ये अर्थ और सन के बीच में आ जाता है तो ऐसी situation को बोलते है अब देखें यहां पर क्या है जैसा कि आप जानते है कि दिन के समय में जो सन से लाइट आती है वू की शैड़ो है वह अर्थ पर पढ़ती है अर्थ पर फढ़ती आफिए है कुछ एक specific region पर ही पड़ती है तो यहाँ पर क्या हो जाता है जब उस region में आप देखेंगे तो एक बिल्कुल black shape का देखेगा अंधेरा type का देखेगा यहाँ पर तो ऐसी situation को बोलते हैं से नामना को बोलते हैं solar eclipse अब यह भी आपका तीन तरह का है तीन तरह में आपका पहला जो है वह है total solar eclipse दूसरा है आपका partially solar eclipse और थर्ड और लाज्ट है आपका annular solar eclipse यह देखें बिसिकली डिपेंड करता है कि जो मून है इसकी position क्या है मतलब दूर है कि पास में वह अपका अलग एक है यहां पर हम देखने वाले हैं कि जो तीनों situations है जो तीनों eclipse है वह क्या क्या है तो दीखें यहां पर जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो moon है यह भी orbit करता रहता है यह भी अपना move होता रहता है और जो अर्थ यह भी move होती अब इसके वहला आपको moon दिखाई देता है और moon की shadow मतलब अगर अर्थ से देखते हैं तो पूरा तरह से आपको moon दिखाई देगा और sun दिखेगा यह नहीं तो ऐसी situation में क्या हो गया जो sun था वो पूरी तरह से जो आपका moon है वो पूरी तरह से ब्लॉक नहीं कर पाता है बलकि आपको एजस से एक रिंग के शेप कर देखेए तो यहां पर इस situation में सॉललर एकलिस पारिशल्र सोलेरिकलिस और instructional इसके बाद चलते हैं लुणार एकलिस्ट के तरफ तक दिखिया लुणार क्लिफ समें क्या है यहां पर जब अर्थ यह सन और बीश में आती है तो इस situation को बोलते है इस यह आपका दो तरह का है दो तरह में इसमें एक है आपका total lunar eclipse और एक है partial lunar eclipse total lunar eclipse में क्या है जब पूरी तरह से अंधेरा हो moon पर उसको बोलेंगे total lunar eclipse बट अगर कुछ एक portion में moon पर light पहुँच रही हो पूरी तरह से उस पर अंधेरा ना हो तो ऐसे situation को बोलते हैं ऐसे phenomenon को बोलते हैं partial lunar eclipse तो यहां तक आये थे हैं कि आप समझ गए होगे कि जो आपका eclipse है वो तो तरह का था solar eclipse, lunar eclipse solar eclipse में क्या है? जब moon जो है अर्थ और sun के बीच में आ जाए और lunar eclipse क्या है? जब earth जो है moon और sun के बीच में आ जाए और यह आपका देखा आपने तीन टाइप्स का solar eclipse, total, partial और annular और lunar eclipse में आपका दो टाइप partial और total तो यहां तक आये थे हैं कि आपको समझ में आया होगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को share, subscribe और like करें और bell icon प्रेस करें ताकि आपको next वीडियो की notification मिलती रहे और आज करें वीडियो यहां पर रेंट करेंगे और इसके next वीडियो में पढ़ेंगे किसी next topic को